नमस्कार, मेरे YouTube channel Pushpa की पाठशाला में आपका स्वागत है। आज मैं बनाऊँ बताऊंगी आपको बहुत ही अच्छी रेसिपी कम टाइम और कम सामग्री में आप झटपट बना लेंगे। और ये सामग्री आपके हर घर में रहती है, तो आप अच्छी सी मिठाई बना के तैयार कर लेंगे। मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है और उसके अंदर एक कटोरी चीनी डाल के अच्छे से पीस ली। चीनी हमारी पीस गई है। अब मैं इसके अंदर दो कटोरी नारियल बूरा डालूंगी। जिस कटोरी से मैंने चीनी ली है उसी से मैं नारियल बूरा डालूंगी। आप कोई भी कप या कटोरी से नाप कर ले। दोनों कटोरी भर के मैंने इसके अंदर डाल ली। अब मैं इसको बारीक पीस लूँगी मिक्सी के अंदर। इसमें ज़्यादा कुछ सामान नहीं चाहिए, आप अच्छे से पीस ले इसको। और ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनती है। और ये सामान हर घर में रहता है, जैसे चीनी और नारियल बूरा तो हर घर में रहता है, इसलिए आप आसानी से बना पाएंगे। मैंने इसको पीस लिया और एक बाउल ले लिया है। आप कोई भी बर्तन लेके उसमें निकाल ले पिसा हुआ मिश्रण, अच्छे से चम्मच से निकाल ले आप। और अगर आपके घर में नारियल बूरा नहीं है तो नारियल तो हर घर में पड़े रहते, कई बार ऐसे ही कोई खाता नहीं है, तो आप उसका कद्दूकस करके नारियल बूरा बना ले और ये सेम प्रोसेस करके साथ में पीस ले। आप आसानी से आप ये मिठाई बना पाए। अब मैंने एक केक टीन ले लिया है और इसके अंदर सिल्वर फॉल डालूंगी मैं। अगर आपके पास बटर पेपर है तो वो डाल सकते हैं, सिल्वर फॉल है तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप घी या तेल लगा के इसको ग्रीस कर ले और फिर थोड़ा सा नारियल बूरा डाल दे, जिससे वो मिठाई निकलने में आसानी रहेगी। अब मैंने वापस बाउल लिया और इसके अंदर मैं हाथ से मिक्स करूँगी। हाथ आप अच्छे से धो के साफ़ कर ले और थोड़ा थोड़ा मैं दूध डालूँगी। एकदम ठंडा नहीं लेना, हल्का गुनगुना दूध लेना और हाथ से ही मिक्स करेंगे, चम्मच से इतना अच्छे से मिक्स नहीं होगा। थोड़ा थोड़ा डालें, नहीं तो हमारा जो मिश्रण है वो ज़्यादा गीला हो जाएगा तो अच्छे से मिठाई नहीं बन पाएगी। अब अच्छे से मिक्स कर ले। अब मैं आपको दिखा रही हूँ कैसा मिश्रण बनाना है। आप हाथ में लेके ऐसे बांधेंगे तो लड्डू जैसा बन रहा है, मतलब हमारा परफेक्ट है मिश्रण। अब मैं उस टीन को ले लूँगी जो मैंने पहले सिल्वर फॉल लगा के रखा है, सारा मिश्रण इसके अंदर डाल दूँगी और हाथ से ही फैला दे, क्योंकि थोड़ी हाथ से फैलाने में आसानी रहती है। वैसे आप चम्मच से फैला सकते हैं। मैंने हाथ से मिक्स किया था तो डाल दिया और इसे अच्छे से फैला देंगे हम। अच्छे से फैला के आप कर ले। फिर कोई चम्मच या कोई छोटी कटोरी आप कुछ भी ले सकते हैं इसको सेट करने के लिए। मेरे पास छोटी सी कटोरी, मैं इससे पहले सेट कर लूँगी और इसके ऊपर थोड़ा सा मैं घी लगा के इसको चिकना कर लूँगी ताकि ये मिश्रण है जो इसके ऊपर बिल्कुल भी ना चिपके। आप अच्छे से दबा दबा के इसको सेट कर दें।
एकदम परफेक्ट तरीके से। और ये जो मिठाई है ये आप व्रत में भी खा सकते हैं, जैसे बना के रख दें, आपके व्रत है तो ये खा सकते हैं। अब मैं साइड से जो किनारे हैं वो अच्छे से कटोरी से सेट नहीं हो रहे, तो मैं चम्मच से दबा दबा के सेट कर लूँगी। अगर आपके पास मिल्क पाउडर है तो वो भी डाल सकते हैं, ड्राई फ्रूट भी इसके अंदर डाल सकते हैं। और अब इसको मैंने जमा के सेट कर लिया है और इसको आधा पौन घंटा आप रख ले और फिर चाकू से किनारे छुड़ा ले, तो ये निकलने में आसानी रहेगी। आप इसके अंदर ड्राई फ्रूट भी डाल सक डाल सकते हैं आपके पास है तो। और मैं इसलिए कुछ नहीं डाल रही हूँ कि कम चीज़ों से बता रही हूँ, ये हर घर में चीज़ सामान रहता है तो आप आसानी से बना सकते हैं। इसको किसी भी प्लेट में आप उल्टा करके थोड़ा थपथपाएंगे तो निकल जाएगी आसानी से ये। आप निकाल ले एक प्लेट में। और अब हम अपने अनुसार पीस कर लेंगे। आप चौकोर कोई भी शेप में आप काटना चाहते हैं उसी शेप में काट ले। ये बहुत टेस्टी मिठाई बनती है। आप इसको छः सात दिन स्टोर करके रख सकते हैं आराम से, और बिल्कुल कम टाइम लगता है। गैस चलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, चाशनी बनाना या कुछ भी, मतलब बहुत कम झंझट मारी इसमें। मैं इसके पीस कर लूँगी और आप चाहे तो इसके ऊपर ड्राई फ्रूट कुछ भी आपके पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। जैसे पिस्ता है तो पिस्ता डाल सकते हैं, बादाम है तो बादाम डाल सकते हैं। मैं बादाम के दो पीस कर लिए इस टाइप के, तो मैं बादाम से डेकोरेट करूँगी। आप देख सकते हैं बहुत अच्छी मिठाई बन के तैयार हुई है। और आप देख सकते हैं, मैं आपको तोड़ के भी बताऊंगी, ये एकदम सॉफ्ट है। ये एक बार आप ज़रूर बना के घर में ट्राई करें, बहुत आसानी से बन जाती है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और नए हैं तो सब्सक्राइब करें। और प्लीज़ आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, आप लाइक करना भूल जाते हैं।